Hello everyone, welcome to letsrevise. आज की वीडियो जो है वो मोस्ट मतलब डिमांडिंग वीडियो है। मुझसे बहुत पहले से ही value and peace की वीडियो के लिए बोला जा रहा था। अभी भी जब एग्ज़ाम्स आए तो मुझसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बोला कि मैं उनको वो इम्पोर्टेंट पोर्शंस या वो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स बता दूँ value and peace का, जो कि उनके एग्ज़ाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो फाइनली आप लोगों के लिए मैं ये वीडियो ले आई हूँ, जो कि है last moment study topics of value and peace. इसमें क्या है, इसमें हम डिस्कस करेंगे कि जो भी आपका ये value and peace का सिलेबस है उसमें से हर यूनिट से हम क्या और कितना चीज़ को पढ़ें, कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ें, सो that कि हमारे मार्क्स अच्छे आ सकें value and peace में। ये पेपर आपका 50 मार्क्स का होता है, जिसमें से 10 मार्क्स आपको स्कूल से मिलते हैं, अपने कॉलेज से मिलते हैं इंटरनल के, एंड आपको 40 मार्क्स अपने पेपर से गेन करने पड़ते हैं। तो इन, इस वाले पेपर का तो इतना टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, बट बहुत सारे बच्चे बहुत परेशान थे कि मैम value and peace का इंपॉर्टेंट बता दीजिए, value and peace का इंपॉर्टेंट बता दीजिए। तो फाइनली ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए ले आई हूँ। बिना टाइम को वेस्ट किए हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो आपका ये पेपर है, ये पेपर नंबर 4 है, ये आपका ऑप्शनल पेपर होता है। Different different student different different choose करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर चॉइसेस। देखिए आपका जो ये पेपर का नेम है यही value and peace है। तो हमें क्या करना है, हमें value and peace के बारे में तो अच्छे से पता ही होना चाहिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यूनिट 1 में हमें value education in present world पढ़ना है। मतलब value एजुकेशन का मीनिंग क्या है, नीड एंड इम्पोर्टेंस क्या है। इसके बता, इसके बाद में हमें कॉन्सेप्ट पढ़ना है वैल्यू इन बिहेवियरल साइंस का, डिटर्मिनेशन, नेचर, इन सबको भी पढ़ना है। तो सिंपली यूनिट 1 आपका इंपॉर्टेंट है। इसमें से आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आप जो फर्स्ट वाला देख रहे हो ना, meaning and need importance of, uh, value education in the present world, ये आप क्लियर कर लेंगे। एंड then आप, अ, क्या करोगे, concept of value in behavioural science, इसको पूरा अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। इंडियन कल्चर क्या है, वैल्यूज़ क्या हैं, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। तो यूनिट 1 में आपको इतना ही पढ़ना है। अब हम बात कर लेते हैं यूनिट 2 की। तो यूनिट 2 में भी आपका क्या है, वैल्यूज़ से ही रिलेटेड है। तो इसमें क्या है ना, इतना टफ नहीं है, आप चाहो तो पूरा भी पढ़ सकते हो, अदरवाइज़ आपको क्या करना है, क्लासिफिकेशन ऑफ वैल्यूज़ तो पढ़ना ही है, सो that कि आपको पता चल सके कि मतलब क्या-क्या वैल्यूज़ हैं। जिसमें आपका आ जाएगा मटेरियल है आपका, सोशल मोरल वैल्यूज़ होती हैं हमारी, स्पिरिचुअल वैल्यूज़ होती हैं, ठीक है। Then अगर हम बात करें तो आपकी थ्योरीज ऑफ वैल्यूज़ क्या है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव वैल्यू क्या है, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपका ये एजुकेशन से रिलेटेड है, तो जो आपका नेगेटिव वैल्यूज़ हैं या जो पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं, इनका एजुकेशन में क्या रोल है, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में आप फैमिली वैल्यूज़ को पढ़ लीजिएगा, आप एथिकल वैल्यूज़ को चाहें तो लीव कर सकते हैं।
फैमिली वैल्यूज़ में आपको concept, structure and responsibilities of family की पढ़नी है। इस पोर्शन को मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपका चाइल्ड है ना, उससे ज़्यादा करीब होता है, तो ये इस तरह के क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस आपके बन जाते हैं। Neutralisation of anger, adjustability, threats of family life, status of women in family, इस पोर्शन को आप पूरी तरीके से पढ़ लेंगे। तो यूनिट टू में भी आपको ये दो पोर्शंस पढ़ने हैं। अगर हम बात करते हैं अब यूनिट थर्ड की, तो यूनिट थर्ड में आपको social awareness, consumer awareness, consumer rights and responsibilities, ये सब कुछ आपको डिटेल में अच्छे से पढ़ना है। देन आपका जो इफ़ेक्ट है इंटरनेशनल अफेयर्स का, जो कि आपका वैल्यू ऑफ लाइफ पे पड़ता है, उसको हमें पढ़ना है। इशू ऑफ ग्लोबलाइजेशन हमें पढ़ना है। तो इस यूनिट में आप इन दो टॉपिक्स को अच्छे से कवर कर सकते हैं। अब जो हमारा लास्ट टॉपिक है वो है हमारा concept of world peace in Indian perspective. World peace का हमारे इंडियन पर्सपेक्टिव से क्या कॉन्सेप्ट है हमें ये देखना है। तो वसुधैव कुटुंबकम ये आप पढ़िएगा, एक इंपॉर्टेंट है। देन सर्वधर्म धर्म संभव, ये ऐसी चीज़ है ना, ये ऐसे कोट्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए एज अ शिक्षक। और अगर हम यहाँ पे वैल्यू की बात कर रहे हैं तो इन कोट्स की value and peace में एक अलग ही जगह है, तो आपको इनके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। तो यूनिट फोर में आपका जो ये पोर्शन है ये एक आपका इम्पॉर्टेंट पोर्शन है। अगर हम यहाँ पे सेकेंड पोर्शन की बात करें तो इसमें है relevance of world peace in global world, जहाँ पे आपकी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में बात की गई है, कॉजेज़ क्या थे, इसमें कौन सी कंट्री इन्वॉल्व थी, मतलब सिंपली आपको अपने आप फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में पढ़ना है। तो जिन बच्चों का हिस्ट्री से लेना देना है, मतलब वो हिस्ट्री के स्टूडेंट है और अगर उनको अच्छे से पता है first world war, second world war, तो वो इस पोर्शन को पढ़ के ऊपर वाले पोर्शन को स्किप कर सकते हैं। अगर आपको भी ये वर्ल्ड वॉर वाला पढ़ना है तो देखिए आप सिंपल एज अ स्टोरी की तरह आप जो वर्ल्ड वॉर थे फर्स्ट एंड सेकेंड उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, और ऊपर वाला जो आपका पोर्शन है ना वो थोड़ा सा आपके लिए लिखने में इजी हो जाएगा। तो आप चाहो तो आप इनमें से चूज़ कर सकते हो कि आपको कौन सा पढ़ना है, बट आपको इन दोनों में से कोई एक पोर्शन को चूज़ करना है और उसको अच्छे से पढ़ के जाना है, क्योंकि फिर लास्ट मोमेंट पे अगर आपने दोनों को स्किप कर दिया या दोनों सही से नहीं पढ़ा होगा आपने, तो आप यूनिट फोर से जो क्वेश्चंस आएंगे उनको छोड़ दोगे और उसको कर नहीं पाओगे, क्योंकि ये एक ऐसा पोर्शन है ना कि अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ है तो आप इससे बना करके भी नहीं लिख पाओगे। अगर आपको फर्स्ट वर्ल्ड वार के बारे में नहीं पता है तो आप उसके बारे में क्या लिखेंगे और कितना लिखेंगे, तो आपको लिखना भी तो लॉन्ग आंसर्स है। यहाँ पे मैंने आप लोगों का यूनिट वाइज जो भी इंपॉर्टेंट पोर्शन था वो मैंने बता दिया, कैसे आप लोगों को किस यूनिट से क्या टॉपिक्स ऑप्ट करने हैं ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिएगा। इसके अलावा value and peace क्या आपको सैम्पल पेपर मिल जाएगा न्यू पैटर्न पे, इसके लिए आप लोग को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आपके एग्जामिनेशन से पहले ही आपको पेपर्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
तो तब तक आप लोग जो आपके एग्ज़ाम्स हो रहे हैं उन पे फोकस करिए। All the best for your examination.